हेलो एब्रिवन विल्कम बैक टू मैं चैनल आज देखें हम इस तरह से बहुत ही प्यारा से एक पैटर बटाएंगे यह यह पैटरन है बनाने में बहुत असान है पर देखिए दिखने में कितना सुन्दर लग रहा है इस पैटरन को हम लेडिस काडिगन, जैकेट, स्वेटर, कोटी किसी भी बना सकते हैं जैन्स प्रजेक्ट में ब्लैंकेट्स पे किसी भी बनाएं बहुत ही सुन्दर बनता है देखिए इस तरह से साथ में इसके एक पत्ती पत्ती सी बनेंगी और इस तरह से पैटरन हमारा जि तरह से प्तिप्टी लेने हैं चींकि 15 फंद्रा से घुना करते हुए हमने फञ्रीने से जहां तक 15 फंद्रस फंद्रें लेने हैं और दो फंद्री एक्ट्रा हमारे सेसे सorest करेंगी चोधा रोज के बाद हमने पैटन को शिफ्ट कर देना है तो चलिए इस सुन्दर से प्यारे से पैटन को बनाते हैं हम तो यहां देखे मैंने डिमांस्ट्रेशन के लिए नीडल पे 19 फंदे लिए हैं 15 फंदों से हमारा एक बार यह पैटन बनेगा दो फंदे एक्ष्टर लिए है पैटन को और जस्ट करने के लिए और दो हमारे एज स्टिच रहेंगे तो टोटल यह हमारे 19 फंदे हैं फंदों को सीधे तरफ लेने के लिए मैंने एक स्लाइज जो है उल्टे फंदों से बनाई है और इस पैटन को हम राइट साइड से स्टार्ट करेंगे रो वन है हमारे पैटन की राइट साइड से पहला फंदा स्लिप करेंगे आगे हमारा यह रपीट पैटन है देखें दो फंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टिचीज दागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा निट वान स्टिच फिर दागे को अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टिचीज दागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा निट वान स्टिच फिर दागा अपनी तरफ करके आठ फंदे हमने उल्टे बनाने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे उल्टे होगे हमारे दागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा तो यह यहां तक हमारे 15 फंदों का पैटर्न आगया यह दिखें दो फंदे एक्स्टर हैं हमारे तो इनको हमने दो को उल्टा बुनना है और लास्ट हमारा एज स्टिच है वो हम सीधा बनाएंगे राइट साइड से हमारी रो बन कम्प्लीट होगी है अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और यह हमारी रो टू है अब उल्टी तरफ देखिए जो जैसा फंदा होगा हमने वैसे ही राउंग साइड से बनाते हो जाना है सीधे फंदे पे सीधे फंदे की बुनाई करेंगे और उल्टे पे उल्टे फंदे की बुनाई करेंगे तो आपको मैं ये एक रो कम्प्लीट करके दिखा देती हूं, उसके बाद ये रांग साइड हर बार वैसे ही बनेगी, सीधे पर सीधे पंदे की बुनाई और उल्टे पर उल्टे की बुनाई बनेगी अब आगे देखिए उल्टा फंदा है तो मैं इसको उल्टा बनाऊंगी यह सीधे दिख रहे हैं तो यह मैं दो फंदे सीधे बुल लूँगी उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे और यह दोनों सीधे दिख रहे हैं तो यह दोनों फंदे हमारे सीधे बनेंगे तो रांग साइड से हमने जो जैसा फंदा होगा वैसे बनाते हुए जाना है तो रो टू रांग साइड हमारी कम्प्लीट होगी है अब हम आगे हैं सीधी तरफ और यह हमारे पैटर्न की रो थरी है हम देखें पहला फंदा हमने स्लिप किया उसके बाद दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं पर्ल टू स्टिचीज दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा निट वान स्टेच दागा अपनी तरफ करेंगे पर्ल टू स्टेचीज दो फंदे उल्टे बनाएंगे अब जी हमारा सीधा फंदा है तो इसको हमने करना है ट्विस्ट तो इसतरे से पिछले फंदे को आगे ले आएंगे और आगे बाले सीधे फंदे को हम पीछे ले जाएंगे इसतरे से दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे और फिर इन दोनों फंदों को हम सीधा ही बुरेंगे तो twist two and knit two stitches तो ये देखें आपे अब हमारे पास दो सीधे फंदे आगे दागा अपने दर्फ करेंगे अब आगे हमने साथ फंदे उल्टे बनाने हैं पर्ल seven stitches साथ फंदे उल्टे होगे एक फंदा सीधा पैटर्न के फंदे हैं जो हमने अज्जस्ट करने के लिए लगाए हैं तो इनको हम उल्टा बनाएंगे हर बार और लास्ट का इजिंग का फंदा सीधा रहेगा तो देखें हमारी row three complete होगी है अब हम आगे हैं उल्टी तरफ wrong side से जो जैसा फंदा दीखेगा वैसे ही बनाएंगे देखें अब आपको दो तिन स्लाइओं के बास ये खुद से विजिबल होना शुरू हो जाता है ये उल्टे हैं तो उल्टे बनाएंगे ये सीधे दिख रहे हैं तो इनको हम सीधा बनाएंगे तो जैसा फंदा होगा रॉं कि निट वान स्टेच दागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे पर्ल टू स्टिचीज दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा अब हमने अगले दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो ट्विस्ट करेंगे सेम वैसे ही पिछला फंद आगे ले आएंगे आगे वाला पीछे वाले तरफ ले जाएंगे दो फंदों को अपफ में ट्विस्ट करने के बाद हमने दोनों को सीधा बुरना है तो ट्विस्ट टू एंड निट टू स्टिचीज दागा अपनी तरफ करके फिर हमने आगे छे फंदे उल्टे बुरने हैं पर्ल सिक्स्टिचीज एक दो तीन चार पांच और ये छे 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 फंदे हमारे उल्टे होगे एक फंदा हम सीधा बनाएंगे दो फंदे हमारे जो एक्स्ट्र है वो उल्टे बनेंगे हर बार और लास्ट का फंदा हमारा सीधा रहेगा राइट साइड से रो फाइब हमारी कम्प्लीट होगी है अब माग उल्टी तरफ रॉंघ साइड से दिखें रू 6 है रॉंघ साइड से उल्टी तरफ से वैसे ही हमने जो जैसा फंदा दिखेगा वैसे ही बनाते हुए जाना है सीधे पे सीधा उल्टे पे उल्टे बंदे की बुनाई होगी तो यह मैं आपको कम्प्लेट करके दिखाती हूँ अब हम आगे हैं सीधे तरफ और ये हमारे पैटर्न की रोज 7 है राइट साइड से पहला फंदा स्लिप करेंगे दागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे पर्ल टू स्टिचीज दागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा दागा अपनी तरफ करेंगे अब हमने तीन फंदे उल्टे बनाने हैं एक दो और ये तीन अब ये वला जो हमने फंदा बनाया हुआ है सीधा इसको यहाँ पर हमने उल्टा कर देना है ताकि यहाँ पर हमारे पत्ते वाली शेप जो है सीधे फंदों से आएगी वो ऐसे ही हमने बना लेनी है तो यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बनाने है उसके बाद एक फंदा हमने सीधा बनाया दो फंदों को ट्विस्ट की यह देखें इस तरह से दागा के पांच वंदे नैए अलत İs स्टिचीज एक पंदा सीधा बनाएंगे और जो दो एक्स्टा पंदे हैं हमारे उसको हमने उल्टा बनाना है पर्ल टो स्टिचीज लास्ट का हमारा पंदा सीधा रहेगा तो यह देखें हमारी रो सेवन कंप्लीट होगी सीधी तरफ से अब हम आगे हैं रॉंग साइड उल् तो उल्टी स्लाई जो है हमारी सेम बनेगी सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा पंदा बनते हुए हम इसको कंप्लीट करेंगे तो यह मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ रॉंग साइड अब हम आगे हैं सीधी तरफ तो यह देखें हमारी यह पैटन की रू नाइंथ है राइट साइड से पहला पंदा स्लिप करने के बाद दो पंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टिचीज अगला पंदा सीधा निट वान स्टेच अब हमने चार फंदे उल्टे बनाने है पर्ल फोर स्टिचीज दो तीन और यह चार अब इसको भी हमने जो सीधा बन रहे थे इसको यहां पर उल्टा बना के बंद कर देना है एक फंद सीधा बनाएंगे अब देखें अगले दो फंदों को ट्व इस तरह से बनता हुआ जाएगा तो यह लेखें ट्विस्ट करने के बाद इन दोनों को हमने सीधा बना लिया तो यहां पर हमारे टोटल तीन फंदे बीच में सीधा बनेंगे उसके बाद देखें आगे हमने चार फंदे उल्टे बनाने हैं एक फंदा सीधा बना लेना है लास्ट के दो फंदे उल्टे मनेंगे पैटन के और सीधा बनेगा लास्ट का तो रोॉ 9 रौंगसाट से हमारी कम्प्लीट हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और यह हमारे पैटन की रो 10 है रौंगसाट से जो जैसा फंदा दिखेगा वाधЧто बनाते हुए जाएंगे सी सातियों कम्प्लीट करके अब हम आगे हैं सीधी तरफ राइट साइड से यह हमारे पैटर्न की रू 11 है पहला फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे उल्टे पर्ल टू स्टेचीज एक फंदा सीधा अब हमने पांच फंदे उल्टे बनाने हैं एक दो तीन चार अब हम इसको बंद करेंगे जह सीधा था इसको हम उल्टा बनाके यहांब इसको बंद करनेगे तो यहां पर पांच फंदे उल्टे होगे एक फंदा सीधा हो गया अब हमने ट्विस्ट करना है तो उल्टे वाले फंदे को इधर ले आएंगे और इसको हम सीधा बुलनेगे तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बीच में सीधे बन रहे हैं तो यह देखें दो फंदे इनको ट्विस्ट करने के बाद हमने इन दोनों को सीधा बना लिया दागे को अपनी तरफ करेंगे तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे एक तो और यह तीन तीन फंदे उल्टे होगे एक फंदा सीधा दो जो एक्स्टा फंदे हैं यह हम उल्टे मनाएंगे और लास्ट आइजिंग का बंदा हमारा सीधा रहेगा तो ये हमारी राइट साइड से रो 11 कम्प्लीट होगी है अब हम आगे हैं रॉंग साइड तो रॉंग साइड से देखें जो जैसा बंदा देखेगा वैसे बनाते हुए हम इसको कम्प्लीट करेंगे उल्टी तरफ से अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये हमारे पैटन की रो 13 है राइट साइड से पहला फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे दागा पीछे करके अगला एक फंदा हमारा सीधा बनेंगा अब देखें 6 फंदे हमने याँ पर उल्टे बनाने हैं तो ये होगे 2,3,4,5 और ये 6 अब इसको हमने सीधा बनाया था फिछली रो में है याँ पर हमने इसको उल्टा बना देना तो 6 हमारे ये उल्टे हो गए एक फंदा सीधा आएगा अब हमने ट्विस्ट करना है अब ये ट्विस्ट करने के बाद दो फंदों को हमने फिर सीधा बना देना है तो यहाँ पर तीन फंदे हमारे बीच में सीधे आगे फिर दागा अपनी दर्फ करेंगे अब हमारे पास दो फंदे आगे उल्टे बचे हैं तो उनको हम उल्टा बुन लेंगे अगला फंदा सीधा रहेगा और लास्ट के दो फंदे उल्टे बनेंगे एस्टिच हमारा सीधा बनेगा तो रो 13 राइट साइड से हमारी कंप्लीट होगी है तेरी 20 लाई उल्टी तरफ आगे हैं राउंग साइड से रो 14 है तो यह सेम बनेगी सीधे बे सीधा फंदा उल्टे बे उल्टा फंदा तो यह मैं बना के दिखाती हूं आपको तो देखिए यहां पर हमने पैटर्न को दो फंदों से स्टार्ट किया था और यहां बनाते हुए लास्ट में भी दो फंदे उल्टे बचे हैं यह जो डिजाइन हमारा साथ-साथ में चल रहा है तो यह देखिए लास्ट में जब हम यहां पे दो फन्ते रह जाएंगे तब दो फन्ते होटे बने अब हम पैटन को तरफ लेते हुए आदर केझ से पहला पैटन केझेट ने के बाद जैसे हमने स्टार्टिंग से रोवन की थी वैसे बनाना है पर यहाँ पे अब हमने एक सीधा रखना है और यह दो फंदे उल्टे रहेंगे तो देखें एक फंद सीधा एगा उसके बाद दो फंदे उल्टे एक फंद सीधा और यह दो फंदे उल्टे लास्ट का इस सीधा रहेगा राइट साइड से तो यह देखें इस तरह से मारा पैटर्ण शिफ्ट हो रहा है अब आगे हैं उल्टी तरफ तो रांग साइड से वैसे हमने बनाना है सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा तो देखें अब हम आये हैं सीधी तरफ तो सीधी तरफ से देखें पहला फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा अब हमने यहाँ पे साथ फंदे उल्टे बनाने हैं पर्ल स्यावन स्टिचीज साथ फंदे उल्टे बुल लेंगे अब हमने इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करना है पर इस बार हमने ट्विस्ट देखें किस तरह से करना है पिछले फंदे को आगे वले तरफ लेके आएंगे और आगे वला फंदा पीछे ले जाएंगे एक तो इस तरह से आप ट्विस्ट कर सकते हैं पहले पीछे वाला फंदा बुन लिया फिर अगला बुन लिया नहीं तो आप इस तरह सकते हैं इसली पिछला फंदा नीडल पे लिया और आगे वाले फंदे को पीछे लेगे पिछले वाला फंदा आगे आगे देखें तो इसक तो यह देखने मारा इंटभा हमारा सीधा रहेगा तो यह देखने से मारा तो फैंट। शिफ्ट होना शुरूब हो गया थे ह new से से दो फैंट की तरप लेकर आरिहे थे अब लसो फैंटसी तरप पारे यह कि लाले ते नमेरेट जिग जाग बनता है तौफ्यांट की स्वु उल्टे बनाने है एक दो तीन चार पांच और ये छे पर्ल सिक्स्टिचिस छे फंदे हमने उल्टे बनाए अब यहां पर देखें इस फंदे को ट्विस्ट करेंगे पीछे वाले फंदे को आगे ले आएंगे और दोनों को ट्विस्ट करने के बाद सीधा बुनेंगे तो अगला एक फंदा हम सीधा बनाएंगे क्योंकि हमारा यहां पर तीन फंदे सीधे होने चाहिए उसके बाद दो फंदे बचे हैं वह उल्टे बनेंगे एक फंदा सीधा और लास्ट का जो एजिंग के साथ जो दो पैटन के फंदे थे वह हमने उल्टे बनाने है और ऐस दो विटव गूं गया और इस तरफ आ रहा है और रायट वाली तरफ अब आगी हमारी वालिगर साइड हमने सेम बनानी है हर बार की तरह तो यह देखे बाद सीधी तरफ आगे हैं अब आपने क्या करना है इस ही पैटन को बनाते हुए जाना है और जब तक हमारे लास्ट म यह से इसको स्टार्ड किया था यहां दो फंदे बचे थे अब इसको बनाते हुए जाएंगे तो यह लास्ट में हमारे फिर दो फंदे यहां पर उल्टे बचने चाहिए इसको इस तरह से बनाते हुए जाएंगे दो फंदे यहां पर हमारे दो फंदे उल्टे बचेंगे इस तरह से इसकी लोक आती है तो आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तमाल कर सकते हैं लेडिस, जैन स्वेटर, बेबी स्वेटर किसी भी आप इसको बनाईए बहुत ही सुन्दर ये बन कराता है तो अगर आपको मेरी वीडियो चीला गए तो मेरे वीडियो को लाइक शेर जरूट करेगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब नीजरूट करेगा मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको ये प्यारा सा पैटर्न कैसा लगा तो चलिए फिर बनाईए और अपने फ्रेंड्स के शेयर करें मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको ये कैसा लगा हम मिलते हैं अगली एक और ने वीडियो के साथ अब तक के लिए टैंक यू